भोली, इस छोटी बच्ची का असली नाम सुलेखा है। यह रामलाल की चौथी बेटी है, मतलब सबसे छोटी बेटी है।
मेरा नाम रामलाल है, मैं ही भोली का पिता हूँ।
मेरा नाम सुलेखा है, लेकिन लोग मुझे भोली कहते हैं।
इसको सभी लोग भोली इसलिए कहते हैं क्योंकि भोली मेंटली वीक है और कोई भी चीजों को समझने में उसको औरों से ज्यादा टाइम लेती है, इसलिए लोग इसको भोली कहते हैं। बचपन में भोली चारपाई से गिर गई थी जब वह सिर्फ 10 मंथ की थी, जिससे उसके ब्रेन का एक पार्ट कम्प्लीटली डैमेज हो गई थी।
भोली जब पैदा हुई थी तब वह बहुत सुंदर थी, लेकिन जब वह 2 साल की हुई तब उसे स्मॉल पॉक्स हो गई, जिसके वजह से उसकी पूरी बॉडी पर दाग रह गई, बस उसकी आंखें ही बच पाई थी।
जब भोली 5 इयर्स की हुई तब वह बोलना शुरू की, लेकिन वह तब हकला हकला कर बोलती थी।
बार बार हकलाने की वजह से मुझे बहुत बुरा लगता था, इसलिए मैं बोलना ही बंद कर दिया।
मेरे टोटल 7 बच्चे हैं, जिसमें से 3 लड़के और 4 लड़कियां हैं। भोली सबसे छोटी बेटी है। मैं इस गांव में एक रिच फार्मर हूँ। मैंने अपनी फैमिली को सारे सुख सुविधा प्रोवाइड करवाया हूँ। मेरे सारे बच्चे हेल्दी और स्ट्रांग है, सिर्फ भोली को छोड़कर।
रामलाल अपने सारे बच्चों को बाहर पढ़ने भेजे हैं। राधा जो उनकी सबसे बड़ी बेटी है, जिनकी शादी हो गई थी। इसके बाद मंगला थी जिसकी शादी फिक्स्ड हो चुकी थी, और तीसरे नंबर पर चंपा थी जो कि रामलाल की तीसरी बेटी है।
मेरी सारी लड़कियां हेल्दी और ब्यूटीफुल है और उनकी शादी करवाना इतनी मुश्किल काम भी नहीं है। मुझे जिसकी चिंता है वह छोटी बेटी भोली है।
पापा, मैं ब्यूटीफुल भी नहीं हूँ और इंटेलिजेंट भी नहीं हूँ।
जब भोली 7 साल की हुई तब तक मंगला की शादी हो गई थी। उसी साल गांव में एक प्राइमरी स्कूल खुला जिसकी ओपनिंग सेरेमनी में तहसीलदार साहब आए हैं। इन्होंने रामलाल जी को बोले, रामलाल, इस गांव के अंदर तुम्हारा बहुत इज्जत है, तो तुम्हें अपने बेटियों को इस प्राइमरी स्कूल में पढ़ाना चाहिए ताकि गांव वाले के एग्जाम्पल सेट हो सके।
आज रात को यह सब अपने वाइफ के साथ डिस्कस करूंगा। क्यों ना हम अपनी छोटी बेटी भोली को एक नए स्कूल जो खुला हुआ प्राइमरी स्कूल में पढ़ने भेजें।
नहीं नहीं, कैसी बातें कर रहे हैं। यदि भोली पढ़ लिख लेगी तो इसका शादी करना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
अरे यार, अब मैं क्या करूं? तहसीलदार साहब का बात भी नहीं टाल सकता और अपनी पत्नी भी सही बोल रही है।
सुनिए ना।
हाँ बोलो।
भोली की शादी करवाने में दिक्कत तो पहले से ही होगी, इसलिए हम भोली को स्कूल भेजकर देखते हैं। वह पढ़ना लिखना सीख जाएगी तो शादी करना आसान हो जाएगा।
अच्छा ठीक है, भोली को कल मैं स्कूल ले जाऊंगा।
भोली बहुत ज्यादा डरी हुई थी
क्योंकि मुझे पता ही नहीं है स्कूल क्या होती है।
हाँ, मुझे याद आया कि कुछ दिन पहले पापा एक गाय जिसका नाम लक्ष्मी था उसको सेम ऐसे घर से बाहर ले गए थे और बदले में पापा उसको रिटर्न में पैसे लेके आए थे। कहीं मेरे साथ भी तो ऐसा नहीं होने वाला है ना?
ओ सुनती हो, भोली को अच्छे से तैयार कर दो ताकि स्कूल वाले यह ना लगे कि हम भोली को ऐसे ही उठा कर लाए हैं।
पहली बार मुझे साफ और अच्छे कपड़े मिले हैं, हालांकि ये कपड़े मेरे चंपा दीदी के हैं।
भोली को नहलाया गया, बालों में तेल लगाया गया, कंघी भी किया गया।
इतनी अच्छे से सब मेरा केयर कर रहे हैं, मतलब पापा मुझे गलत जगह नहीं ले जा रहे हैं, मुझे पापा सही जगह ले जा रहे हैं।
लीजिए टीचर, मेरी बेटी भोली को पढ़ाइए।
ठीक है रामलाल जी।
मुझे डर लग रही है क्योंकि मुझे पता नहीं कि स्कूल क्या होती है, लेकिन मुझे खुशी है यहाँ मेरी उम्र की काफी लड़कियां हैं, कोई ना कोई तो मेरी दोस्त बन ही जाएगी।
क्लास के टीचर सभी को और भोली को पढ़ाने लगे, लेकिन भोली को कुछ समझ में नहीं आ रही थी। तब वह क्लास में लगी पेंटिंग्स को देखने लगी।
यह सब पेंटिंग बहुत अच्छे हैं क्योंकि इनमें से एक पिक्चर ब्राउन हॉर्स की है। यह वैसे ही हॉर्स है जिस पर तहसीलदार साहब बैठकर आए थे। दूसरी पिक्चर एक तोते की है। यह वैसा ही तोता लग रहा है जो मैंने अपने आम के पेड़ पर देखी थी। लेकिन इसके बाद एक पेंटिंग काऊ की है। यह काऊ बिल्कुल मेरी काऊ लक्ष्मी की जैसी दिख रही है।
जब भोली इधर उधर पिक्चर देखने में बिजी थी तभी अचानक से टीचर उसके पास आ गए।
भोली भो
भोली डर से हकलाने लगी, इससे ज्यादा वह नहीं बोल पाई। अचानक डर के मारे उसके आंखों से आंसू आ गए।
मैं हेल्पलेस महसूस कर रही हूँ क्योंकि सारे स्टूडेंट मेरे पे हंस रहे हैं।
बेल रिंग हुआ, सारे क्लास के बच्चे बाहर चले गए। भोली अभी भी इसी क्लास में उदास बैठी थी। तभी भोली के टीचर प्यार से बोलते हैं,
भोली गेट अप, अपना नाम बताओ। बोलो बोलो, कम ऑन। अगर तुम अपने डर को खत्म कर दोगे तो तुम कुछ भी बोल सकोगी। भोली। मुझे लगता है भोली रोज स्कूल आएगी तो हकलाना बंद कर देगी। क्या तुम अगले दिन स्कूल आओगी भोली? जोर से बोलो भोली। हाँ, मैं हैरान हूँ कि मैं कैसे बोल पा रही हूँ। शाबाश भोली, लो इस बुक को, इसमें बहुत सारे पिक्चर्स हैं। डॉग, कैट, गॉट, इसमें बहुत सारे पिक्चर्स हैं और अल्फाबेट्स भी लिखे हुए हैं। एक मंथ के अंदर तुम इस बुक को पढ़ना सीख जाओगी। फिर मैं तुम्हें एक बड़ी बुक दूंगी, कोई तुम्हारे ऊपर नहीं हंसेंगे। और तुम घर जाओ और कल सुबह जल्दी आना भोली। मुझे ऐसा लग रहा है कि गांव के मंदिरों में सारे घंटियां बजना शुरू हो गई है। ऐसा लग रहा है जैसे पेड़ों के ऊपर फूल खिलने लगे हैं। मेरे दिल में एक नई उम्मीद का किरण जाग उठे हैं।
बहुत साल बीत गए, वह गांव छोटा सा शहर बन गया। वह little primary school high school बन गया। एक रात रामलाल अपने वाइफ से भोली के मैरिज के विषय में बात कर रहे हैं।
क्या हमें दिसंबर के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए?
बिल्कुल, हमें बिशंबर का प्रपोजल का एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। और बिशंबर भोली के लिए सुटेबल है। बिशंबर के बड़ी दुकान है, वह अमीर है, उसके पास अपना घर है और उसके पास बैंक में भी पैसे हैं। इसके अलावा वह हमसे कोई भी दहेज नहीं मांग रहा है।
रामलाल अभी भी अनश्योर है क्योंकि बिशंबर रामलाल के उम्र का है, यानी वह भोली से बहुत बड़ा है। इसके अलावा वह हैंडीकैप भी है और बिशंबर की पहले ही एक शादी हो चुकी थी जिससे बच्चे भी हैं।
इस बात से कोई ऐतराज नहीं कि बिशंबर भोली से बहुत बड़ा है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि भोली के लिए आसानी से कोई लड़का मिलेगा भी नहीं। बिशंबर दूसरा गांव का है, उसको भोली का मेंटल कंडीशन के बारे में पता भी नहीं है।
मैं बहुत चिंता में था कि इस मैटर पर भोली क्या रिएक्ट करेगी।
भोली तो एक बुद्धू गाय की तरह, वह कुछ भी नहीं बोलेगी।
भोली साइड में रहकर अपने पेरेंट्स की बात छुप कर सुन रही है।
मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरी चौथी लड़की की भी शादी बहुत धूमधाम से हो रही है।
भोली को सजाया गया और बुलाया गया। भोली आई तभी माला पहनाते समय बिशंबर ने भोली को देख लिया और बोला,
अरे देखो भोली का चेहरा कितना खराब है, मैं इसे शादी नहीं करूंगा।
बिशंबर के दोस्त ने कहा,
तुम ज्यादा नखरे मत करो, तुम भी कोई ज्यादा जवान नहीं हो, तुम्हारी भी उम्र 40, 45, 50 साल की होगी ही और तुम्हें ऐसे यंग भी लड़की दोबारा नहीं मिलेगी।
बिशंबर ने अचानक से रामलाल के सामने भोली की शादी करने के लिए 5000 रुपये दहेज मांग लिया। उस समय यह 5000 हो सकता 5 लाख के बराबर हो।
मैं तभी इस बदसूरत लड़की से शादी करूंगा जब मुझे 5000 रुपये मिलेंगे।
मुझे परेशान मत करो, ये लो 2000 रुपये और मेरे बेटी से शादी कर लो।
ठीक है, अपनी बेटी को अपने पास रखो, मैं उससे शादी नहीं करूंगा।
मैं क्या करता, मैं पैसे नहीं दूंगा तो मेरी बेटी की शादी भी नहीं होगी। अरे पूरा गांव में हमारी बेइज्जती हो जाएगी, इसलिए मैंने 5000 रुपये बिशंबर को दे दिया।
अब जैसे ही बिशंबर भोली को माला पहनाने लगा, भोली उस माला को फेंक दी और बोली,
पिताजी आप इससे पैसे ले लीजिए, मैं ऐसे इंसान से शादी नहीं करूंगी।
यह देखकर सभी लोग हैरान हो गए कि पहली बार भोली ने बोला, हकलाया भी नहीं, इतने अच्छे से बोल पाई। आपस में लोग फुसफुसाने लगे,
कितनी बेशरम लड़की है, शादी करने से मना कर रही है।
तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हारे इस हरकत से हमारे गांव में कितनी बेइज्जती होगी, क्या तुम्हें इस बात का अंदाजा है?
पिताजी आपके और हमारे परिवार की इज्जत बनाने के लिए मैं इस बुढ़े से शादी करने के लिए राजी हो गई थी, लेकिन मैं अब इस लालची और बेवकूफ इंसान से शादी नहीं करूंगी।
सभी लोग वापस जाने लगे। रामलाल दुखी होते हुए भोली को बोले,
भोली तुम्हारा क्या, तुमसे कोई भी अब शादी नहीं करेगा, अब हम क्या करेंगे बेटी?
पिताजी आप चिंता मत कीजिए, आपकी और माँ की मैं बुढ़ापे में दोनों की सेवा करूंगी और इस गांव के अंदर इसी स्कूल में पढ़ाऊंगी। क्यों मैम, मैं सही बोल रही हूँ ना?
भोली की मैम भी इसी शादी में आई हुई है जो भोली को पढ़ाया करती थी। भोली की मैम ने स्माइल पास कर दिया, इसका मतलब हाँ है।
Yes Bholi, of course.
तो दोस्त यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अगल बगल जो वीडियो उसको देख लीजिए। तो मिलते हैं इस अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।